नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। रीवा लोकायुक्त पुलिस ने जवा पंचायत के भ्रष्टाचारी सीईओ को बेनकाब किया है। यहाँ मुख्य पालन अधिकारी को दस हजार रुपए की रिश्वत के साथ ट्रैप किया गया है। दावा है कि आरोपी सीईओ मनरेगा के तहत किए गए कार्यों का बिल पास करने के एवज में सरपंच से पंद्रह हजार रुपए की रकम मांगी थी। आरोपी बिना पैसे लिए काम करने को तैयार नहीं था। रीवा जिले में आंधी तूफान के बाद बारिश ने जमकर कहर ढाया है। यहाँ अचानक से आए तूफान के कारण सैकड़ों होर्डिंग व पेड़ धराशायी हो गए। साथ ही सैकड़ों घरों व दुकानों के टीन सेट उड़ गए। जगह जगह पेड़ की डाल गिरने के कारण विद्युत के पोल व तार टूट गए हैं, जिससे शहर से लेकर गांव तक ब्लैकआउट है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भोपाल के अशोका गार्डन से आंगनबाड़ी के बच्चों के लिए जन सहयोग से खिलौने जुटाने का अभियान शुरू किया है। सीएम ने जनता के बीच ठेला लेकर बच्चों के खिलौने जुटाए। अभियान को एडॉप्ट एन आंगनबाड़ी का नाम दिया गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंगलवार को कैबिनेट की बैठक हुई। बैठक में ग्रामीण विमुक्त विधेयक को भी मंजूरी दी गई। इस निर्णय के बाद अब ग्रामीण क्षेत्रों में ऐसे छोटे किसान और भूमिहीन कृषि श्रमिक जिन्होंने गैर पंजीकृत साहूकारों से 15 अगस्त 2020 तक ऋण लिया है, उन साहूकारों से ऋण लिया माफ होगा। वहीं राशि वसूली के लिए साहूकार द्वारा कार्रवाई भी नहीं की जाएगी। केंद्र सरकार के एक्साइज ड्यूटी घटाने से मध्य प्रदेश में पेट्रोल साढ़े नौ और डीजल सात रुपये प्रति लीटर तक सस्ता हो गया है। ऐसे में लोगों को महंगाई से राहत मिली है। दूसरी ओर पेट्रोल पंप के संचालक विरोध जताने लगे हैं। यह विरोध कमीशन कम होने को लेकर है। इसके चलते 25 मई की शाम सात से रात 9 बजे तक प्रदेश भर के पेट्रोल पंप दो घंटे के लिए बंद रखे जाएंगे। गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि प्रदेश में अब फसल नुकसान का सर्वे सैटेलाइट से किया जाएगा। कैबिनेट ने आज इस आशय के प्रस्ताव को मंजूरी देते हुए सर्वे से जुड़ी व्यवहारिक दिक्कत को दूर कर किसान भाइयों को बड़ी राहत प्रदान की है। प्रदेश में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के 33 नए केस आए हैं। वहीं 18 मरीज ठीक हुए हैं। वर्तमान में प्रदेश में कुल एक्टिव केस दो सौ नवासी, संक्रमण दर जीरो दशमलव साठ प्रतिशत और रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव सत्तर प्रतिशत है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए शुभ रात्रि।